सैदार होंगा रिनी आपका मुझ्पे ये उपकार किया सैदार होंगा रिनी आपका मुझ्पे ये उपकार किया दैया कलके मुझे को गणराया भक्तिका अधिकार दिया चे रो तेरी गड़ राया आप अगर ना करते दया तो मुझे ना मिलती ये सौगार समय मेरा कैसा भी रहा हो आप रहे हो हर दम साथ अगर ना करते दया तो मुझे ना मिलती ये सौगार समय मेरा कैसा भी रहा हो आप रहे हो हर दम साथ हर के विघन बाधाए मेरी खुशियों का उपहार दिया दया करके मुझे को गड़ राया हक्ति का अधिकार दिया जय हो तेरी गड़ राया जय हो तेरी गड़ राया सदा जुके सरचरण तिहारे बस ये काम ना हो पूरी भक्ति में बाधा नहीं आए और ना आए मजबूरी तुमने सदा जुके सरचरण तिहारे बस ये काम ना हो पूरी भक्ति में बाधा नहीं आए और ना आए मजबूरी तुमने सदा सुख मैं जीवन का देवा मुझे आधार दिया दया करके मुझे को गड़ राया भक्ति का अधिकार दिया जे वो तेरी गड़ राया जे वो तेरी गड़ राया धनी भाग का मैं हूँ देवा शर्ण जो तूने लगाया है दूर कर दिये कश्ट मेरे सब और मंगल बरसाया है धनी भाग का मैं हूँ देवा शर्ण जो तूने लगाया है दूर कर दिये कश्ट मेरे सब और मंगल बरसाया है सारे सब नो को मेरे देवा तुमने है साकार किया दया करके मुझे को गड़ राया भकतिका अधिकार दिया जे वो तेरी गड़ राया झाल झाल तोरी नंदन गजानना शंकर सुवन गजानना तोरी नंदन गजानना शंकर सुवन गजानना बोलो तौरी नंदन गजानना शंकर सुवन गजानना बोलो तौरी नंदन गजानना शंकर सुवन गजानना गोरी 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 नंदन गजानना शंकर सुवन गजानना गौरी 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 नंदन गजानना शंकर सुवन गजानना ओ, कौरी नंदन गजानना, शंकरसुवन गजानना देम से बोलो कौरी नंदन गजानना, शंकरसुवन गजानना गौरी नंदन गजानना, शंकरसुवन गजानना गौरी नंदन गजानना, शंकरसुवन गजानना गौरी नंदन गजानना, शंकरसुवन गजानना एक बार कैलाश पर भग्वान गोलेना, माता गोरी, कुमार कार्तिकेय और गणेश भग्वान एक साथ विराजमान थी लिलावश, कुमार कार्तिकेय और गणेज जी ने अपने माता पीता गौरी शंकर से ये कामना की कि वे उनका विवाह करा दें दोनों भायों ने बाल लिला करते करते ऐसा हट किया कि पहले मेरा ही विवाह कराई है कार्तिकेय जी का तरक ये है कि मैं आयू में बड़ा हूँ इसलिए पहले मेरा विवाह होना चाहिए और गणेज जी का तरक ये कि पहले मैंने पहल की है इसलिए मेरा विवाह पहले होना चाहिए लीला को और रोचक बनाने के लिए भगवान भोले नाथ ने अपने दोनों बालकों से कहा कि जो धर्ती का चक्कर लगाकर सबसे पहले मेरे पास आ जाएगा मैं उसका विवाह पहले करा दूंगा मयुरेश कार्तिके जी ने पिता की बातों को शिरोधार्य किया और अपने वाहन मोर से उड़ चले धर्ती की परिक्रमा करने के लिए अब गणेश जी ने सोचा कि अगर मैं इतना भारी भरकम शरीर लेकर मुशक पर बैठ कर धर्ती माता के चक्कर लगाने गया तो पक्का कार्तिके अभया से हार जाओंगा उन्होंने युक्ती लगाई और शिव पार्वती की परिक्रमा करके उनके सामने खड़े हो गये और बोले मेरा विवाह कराईए अपनी अध्भुत तरक शक्ती का परिचय देते हुए गणेश जी ने शास्त्रों का उधारन देकर ये प्रमानित कर दिया कि माता धर्ती के समान और पिता आकाश के समान होते हैं अतह मैंने आप दोनों की परिक्रमा करके धर्ती माता और आकाश देव दोनों की परिक्रमा करली भगवान भोले नात और माता पार्वती गणेश जी के इस तरक और माता पिता की भक्ती से अठ्यंत प्रसन्न हो गये और उन्होंने रिध्धी सित्धी के साथ भगवान गणेश का विवा संपन करा दिया बोलो श्री गणेश की तोरी नंदन गजानना, शंकर सुवन गजानना गोरी नंदन गजानना, शंकर सुवन गजानना गोरी नंदन गजानना, शंकर सुवन गजानना काये भक्तों गोरी नंदन गजानना, शंकर सुवन गजानना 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 ओ गोरी नंदन गजानना, शंकर सुवन गजानना गौरी नंदन गजानना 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 शंकर सुवन गजानना गोरी नंदन गजानना शंकर सुवन गजानना गोरी नंदन गजानना शंकर सुवन गजानना भगवान गोले ना और माता पार्वती से उन्हें प्रथमेश होने का वर्दान प्राप्त है अश्ट विनायक गिरूप में भगवान श्री गणेश अश्ट सिध्यों के सुवामी है भगवान श्री गणेश का स्वरूप अतिविचित्र है और हमारे जीवन के लिए उपयोगी अंगिनत सीख देने वाला है भगवान श्री गणेश के स्वरूप का यह रहस्य और सीख हम सभी भगतों को भवश्य जाननी चाहिए गणेश भगवान का विशाल मस्तक उत्तम बुध्धि धरन करने अर्था बुध्धिमान होने का प्रतीक है और उनकी छोटी छोटी आखें किसी भी वस्तु को बारी की से देखने का संदेश देती है भगवान गणेश की लंबी सून अर्थात नाख सर्वप्रतम तो उनके महत्व पूर्ण स्थान का परिचय देती है वहीं किसी भी विशय को दूर से ही सूंग समझ लेने का संदेश देती है भगवान गणेश के बड़े बड़े कान अधिक से अधिक सुनने का संदेश देते है तो वहीं सून से धका हुआ उनका मुख कम से कम बोलने का संदेश देता है और भक्तों आपको पता है एक दंत स्वरूप अर्थात तूटा हुआ दात ये संदेश देता है कि जीव को माया से संबंध तोड़ देना चाहिए लंबोदर स्वरूप अर्थात बड़ा पेट ये संदेश देता है कि हमें बातों को बचाना सीखना चाहिए भतों इतना भारी भरकम साल शरीर होने पर भी मुशक अर्था चुहे की सवारी करते हैं जिसका संदेश यह है कि व्यक्ति कितना भी बड़ा हो जाए परन्तु उसे इतना सरल होना चाहिए कि छोटे से छोटा व्यक्ति भी उसको वहन कर सके साथ ही चुहा उतर्क का प्रतीक है उसको अपनी सवारी बना कर भगवान श्री गणेश तर्कूपर नियंत्रण करने का संदेश देते हैं तो भक्त जनों इस प्रकार भगवान श्री गणेश का स्वरूप हमें जीवन दर्शन का आभास कराता है और हमारे कल्यान का मार प्रकाशित करता है तो बोलिये श्री गणेश भगवान की गोरी नंदन गजानना शंकरसुवन गजानना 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 गोरी नंदन गजानना शंकर सुवन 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 गजानना गोरी नंदन गजानना गोरी नंदन गजानना शंकर सुवन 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 गजाननना गौरी नंदन गजानना शंकर सुवन गजानना गौरी नंदन गजानना शंकर सुवन गजानना गजानना शंकर सुवन गजानना गजानना शंकर सुवन गजानना गजानना शंकर सुवन गजानना अष्ट विनायक मंगन मूरत नमो नमो गनराश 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 मंगल अबसर आया घर में बज ढोल शहनाई आओ पधारो घर अगन में हमने ठेर लगाई ओ मंगन अबसर आया घर में बज ढोल शहनाई आओ पधारो घर अगन में हमने ठेर लगाई विगन हरो सब गौरी नंदन पूरन करियो काज बंदन हर दम करो तुम्हारे राखो मेरे लाज अश्क विदायत मंगल मूरत नमो नमो घर राख ए गड़ राया ए गड़ राया गुम्रवर्णों कार सरूपा सभी गड़ों के नायक बक्र तुंडनं पूदर काया सभी सुखों के दायक दीन ही नकी रक्षा करना देवों के सर ताज बंदन हर दम करो तुम्हारे राखो मेरे लाज अश्क विगायक मनल मूरत नमो नमो घर राख दूप दीप से करुवारती चंदनहार सजाओं लड़ु मोदत थान सजाके फेम से भोग लगाओं ओ धूप दीप से करुवारती चंदनहार सजाओं लड़ु मोदत थान सजाके फेम से भोग लगाओं वरदानों की बरखा करना हम भक्तों के याज बंदन हर दम करो तुम्हारे राखो मेरे लाज अश्ट विदायत मंदल मूरत नमो नमो गणराश अश्ट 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 दया किशी तल छाओं बनाके रखना हे गणराश दया किशी तल छाओं बनाके रखना हे गणराश लगे डूबने ज़भी नईयां रख लिला तूलाश जड़ चति महारा जाजिना जड़ पति महारा जाजिना जड़ पति महारा जाजिना जड़ पति महारा जाजिना जड़ द्रश्ट तूँ जिस परड़ जड़ बाधा निकट ना आए है अविरामी क्रिपाप की सित्थ काज हो जाए दया दिश्ट तुम जिस पर डालो बाधा निकट ना आए है अविरामी क्रिपाप की सित्थ काज हो जाए संकत सारे मेरी मिटाना गड़ों के तुम सरता लगे डूबने जधी नएया रख लेना तुम ना गणपति महारा जादिना गणपति महारा जादिना गणपति महारा जादिना गणपति महारा जादिना अपति उलादिना कोई नहीं है बिना आप के, काज सफल जो कर दे, आनन्द मंगल बरसा के, जीवन में खुशियां भर दे कोई नहीं है बिना आप के, काज सफल जो कर दे, आनन्द मंगल बरसा के, जीवन में खुशियां भर दे सौब दिये है तुमको अपने जीवन के सबकार, लगे डूबने जबी नईयां रखने ना तुम लाज जड़ पति महारा जा दिना प्रीत लगे चरणों से ऐसे मन कही और न लागे तेरी सेवा में जोड़ दिये है भक्ति के प्रभु धागे प्रित लगे चरणों से ऐसे मन कही और न लागे तेरी सेवा में जोड़ दिये है भक्ति के प्रभु धागे सदर दय के तारों से बाजे भक्ति के साज लगे डूबने जबी नईयां रखने ना तुम लाज गणपति महारा जादिना सर्व सोख्य प्रदाएने नमो नमहां गजानना सिद्धि बुद्धि प्रदाएने नमो नमहां गजानना सर्व सोख्य प्रदाएने नमो नमहां गजानना सिद्धि बुद्धि प्रदाएने नमो नमहां गजानना विघन हरने वाले होश्य प्रदाएने शंभ सुत निराले हो देव मनुष द्वारा तुम पूजे जाने वाले हो सर्व सिद्धि देव तुम एक दंत वाले हो सिद्धि काज करके तुम लाब देने वाले हो सर्व सोख्य प्रदाएने नमो नमहां गजानना सिद्धि बुद्धि प्रदाएने नमो नमहां गजानना सर्व सोख्य प्रदाएने नमो नमहां गजानना सिद्धि वुद्धि प्रदाएने नमो नम गजानना आसे लेके आपकी शरण में जोवा गया बिन कहे ही आपसे गजानन सब पा गया सहज कुणगान ही आपके मन भा गया काज सिध्ध हो गए भाक्य वो है बना गया सर्व साख्य प्रदाईने नमो नमः नजानना सिध्ध बुद्ध प्रदाईने नमो नमः नजानना सर्व साख्य प्रदाईने नमो नमः नजानना सिध्ध बुद्ध प्रदाईने नमो नमः नजानना पारवती लाल तुम्ने बख्या नमो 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 नमः ना भक्तों को संभाला है व्याधा बाधा से उन्हें सदा ही निकाला है प्रखर बुद्धियाप की प्रभु रूप निराला है ज्यान दे के सब का दुर भाग तुमने टाला है सर्व सौख्य प्रदाईने नमो नमहा नजानना सिद्धि बुद्धि प्रदाईने नमो नमहा नजानना सर्व सौख्य प्रदाईने नमो नमहा नजानना सिद्धि बुद्धि प्रदाईने नमो नमहा नजानना मुद्धि बुद्धि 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 किरपा ऐसी कीजिए सारे ही विकारों से हमको बचा लीजिए सोच और विचार में देर नहीं कीजिए तीन हीन दुखियों पर दया कीजिए सर्ब सोख्य प्रदाईने नमो नमहा नजानना सिद्धि बुद्धि प्रदाईने नमो नमहा नजानना सर्ब सोख्य प्रदाईने नमो नमहा नजानना सिद्धि बुद्धि प्रदाईने नमो नमा नजानना आन पड़े हैं शरण में कंठ से लगाईये सपन जो हमरे हैं देवा सच बनाईये अव गुणों को हैं प्रभु चित में न लाईये सौं में और शांती की राह दिखाईये सर्व सोख्य प्रदाईने नमो नमा नजानना सिद्धि बुद्धि प्रदाईने नमो नमा नजानना सर्व सोख्य प्रदाईने नमो नमा नजानना सिद्धि बुद्धि प्रदाईने नमो नमा नजानना सर्व ग्यानी आप हैं आप का घट घट वास है पूर्ण करोगे हमारी स्वामी तुम से लगी आस है अब है हमारे स्वामी और हम दास है तुम करोगे समाधान तुम पे विश्वास है सर्व सोख्य प्रदाईने नमो नमा नजानना सिद्धि बुद्धि प्रदाईने नमो नमा नजानना सर्व सोख्य प्रदाईने नमो नमा नजानना सिद्धि बुद्धि प्रदाइने नमु नमाः गजानना